Shree Shivay नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। गुरु जी की कथा आज संपन्न हुई, जिसका श्रवण मैंने किया और कुछ खास उपायों को नोट करते हुए आप सभी को पहुंचाने का, बताने का प्रयास कर रही हूँ। इन उपायों को करने का यही एक फ़ायदा है कि बहुत सरल उपाय हैं और चमत्कारी उपाय हैं। जीवन में संकट धीरे धीरे कट ही जाते हैं। ऐसे में गुरु जी आज बता रहे थे कि आपके जीवन में बहुत अधिक कठिन समस्याएं बार बार आ रही हों, उनका हल ही नहीं हो रहा हो, तो सरल उपाय बताया है बेलपत्री का। आपको क्या करना है, ध्यान से पूरा वीडियो सुनिएगा। बेलपत्री लेनी है, पूर्ण बेलपत्री लेनी है। कई लोग, मैं गलती देखती हूँ अपने आसपास के मंदिरों में, बताने का भी प्रयास करती हूँ, खाली एक पत्ती ले लेते हैं और उसे चढ़ाते हैं। बेलपत्री होती है पूर्ण, तीन जब पत्तियाँ होती हैं उसमें बीच की डंडी पूर्ण रूप से होती है, तब वह बेलपत्री पूर्ण मानी जाती है। ऐसे में जो बीच वाली डंडी है, जो बीच वाली डंडी है वह तीनों पत्तियों को मिलाती है, वह पूर्णतया उसमें बहुत अधिक गुरुजी बता रहे हैं भार होता है सभी चीज़ों को सहन करने का। ऐसे में अगर वह बीच वाली पत्ती पर व्यक्ति शहद लगा देता है और जो सबसे प्रथम वाली पत्ती कह सकते हैं, सबसे ऊपर वाले भाग में होती है, देखिए दो साइडों में लगी रहती है, एक ऊपर की ओर लगी रहती है, ऊपर वाली पत्ती में आपको लाल या पीला चंदन लगा देना है। I hope आप समझ गए होंगे, मुझे उम्मीद है। बहुत सरल है, बीच वाली डंडी में शहद लगा लेना है और सबसे ऊपरी जो पत्ती है उस पर आप सभी को लाल या पीला चंदन लगा लेना है। और निरंतर मुख से इस समय आप सभी को Shree Shivay नमस्तुभ्यम या हर हर महादेव के जयकारे लगाते हुए प्रभु को इसे समर्पित कर देना है। इसके पश्चात जो है, जैसे हमेशा ही भोले बाबा से हमारी मांगने की आदत है, अपनी मनोकामना की पूर्ति के लिए उनसे झोली पसार कर प्रार्थना कीजिए, क्योंकि प्रार्थना सीधे प्रभु तक पहुंचती है और मन की कामना तुरंत पूर्ण होती है। मुझे उम्मीद है आप करेंगे, क्योंकि छोटा सा उपाय है, काफ़ी सरल है, करके देखिएगा, लाभ मिलना निश्चित है। हर हर महादेव, जय माता दी।